क्या दाऊद ने मौत कमाई है? ये सीख उन लोगों को लेनी चाहिए जो लोग इसके जैसा बनने की सोचते हैं। और यहाँ तो बात धोखे से और लोगों को मारकर उनके खून से सींची गई संपत्ति की होती है। ना जाने उसने कितनी जिंदगियां वीरान कर दी। खबर झूठी थी या सच्ची थी, लेकिन पूरी दुनिया उसके मरने का इंतजार कर रही थी। नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत एट नाइन और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आज भारत एट नाइन में बात होगी दहशतगर्दी के सबसे बड़े नाम की, जिस नाम से लोग खौफजदा हो जाते हैं आज भी। उस नाम की बात होगी जिसने भारत में खूब दहशत फैलाई, लेकिन अपने आप को टाइगर कहने वाला ये शख्स गीदड़ों की तरह पाकिस्तान में पनाह लेकर बैठा है। आज बात होगी दाऊद इब्राहिम की। दाऊद मर गया या जिंदा है, ये सवाल लगातार हर किसी के जहन में है, क्योंकि भारत समेत दुनिया के ज्यादातर लोग उसके मरने का इंतजार कर रहे हैं। तो आप सोचिए कि आखिरकार दाऊद ने क्या कमाया है। आज दाऊद भी ये सोचने पर मजबूर होगा, क्योंकि उम्र के उस पड़ाव पर है कि ये सोचना बनता भी है। क्या दाऊद ने मौत कमाई है? क्योंकि कोई भी व्यक्ति अच्छा हो या बुरा, वो मरते वक्त या मरने के बाद ना तो पैसा और ना ही अपनी संपत्ति साथ लेकर जाता है। और यहाँ तो बात धोखे से और लोगों को मारकर उनके खून से सींची गई संपत्ति की हो रही है। साथ लेकर जाता है तो अपना आचरण और अच्छे बुरे व्यवहार। अगर किसी व्यक्ति ने अच्छा किया होता है तो लोग उसे याद करते हैं, कहते हैं अच्छा सच था। लेकिन अगर कोई बुरे काम करके मरता है तो कहते हैं कि अच्छा हुआ मर गया। और ये कहावत दाऊद इब्राहिम के लिए सही साबित होती है। दाऊद की मौत चार बार हो चुकी है, तो क्या ये कहें कि सारी दुनिया इसकी मौत का इंतजार कर रही है और जश्न मनाने की तैयारी हर बार करती है?
अगर मैक्सिमम लोगों की हम बात करें तो ज्यादातर लोग इसके मरने की खुशी मनाने के लिए पूरी तैयारी में हैं। तो क्या दाऊद ने यही कमाया कि उसके मरने पर देश दुनिया जश्न मनाए? ना जाने उसने कितनी जिंदगियां वीरान कर दी। ये सीख उन लोगों को लेनी चाहिए जो लोग इसके जैसा बनने की सोचते हैं और इन्हें आइडियल बना लेते हैं। चार बार ऐसा हुआ है जब दाऊद की मौत की खबर आई और हर बार देश दुनिया खुश हुई कि ऐसे व्यक्ति का मर जाना ही ठीक है। खबर झूठी थी या सच्ची थी, लेकिन पूरी दुनिया उसके मरने का इंतजार कर रही थी। तो ये दाऊद को भी सोचना पड़ेगा कि उसने आखिरकार क्या कमाया है। ना जीवन में सुकून, क्योंकि एक जगह टिक पाना मुश्किल है। अगर एक जगह टिक जाएगा तो फिर पुलिस की कैद में आ जाएगा। कभी किसी देश तो कभी किसी और देश, कभी पाकिस्तान में पनाह तो कभी दुबई में सर्जरी कराकर घूमना। भारत से तो काफी समय पहले ही भाग गया था, क्योंकि डर था कि भारत में पकड़ा जाएगा, और बाहर से ही लगातार अपनी डी कंपनी चलाता रहा और हर बार भारत को दहशत में डालता रहा। तो आज दाऊद के कारनामों पर एक नजर डालेंगे कि आखिर उसने जीवन में क्या कमाई की है। तो दाऊद के बारे में और ज्यादा करीब से जानने की कोशिश करेंगे। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम का नाम एक बार फिर चर्चा में है और ट्रेंडिंग में है। पाकिस्तान के एक अस्पताल में इलाज के दौरान दाऊद को जहर दिए जाने की खबरें ट्रेंडिंग में हैं। कहा जा रहा है कि जहर दिए जाने से दाऊद की मौत हो गई है। बीते कल तो इस तरह के ट्वीट और मीम्स धड़ल्ले से वायरल हो रहे थे, लोगों में खुशी का माहौल था। दाऊद के रिश्तेदारों को घर में ही नजरबंद किए जाने की भी अटकलें लगाई जा रही थी। हालांकि अब तक इसकी कोई पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन महज खबर तक आने से, महज सिर्फ अफवाह थी, सच था झूठ था, ये खबर आने से ही लोगों में खुशी का माहौल था। लोग खुश थे कि आखिरकार आतंक का अंत हुआ है। भारत के मोस्ट वांटेड अपराधियों की सूची में दाऊद का नाम सबसे टॉप पर आता है।
भारत में दाऊद ने किन आपराधिक वारदातों को अंजाम दिया, ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। क्यों दाऊद का नाम सबसे बड़े गैंगस्टर के रूप में लिया जाता है? किन मामलों में भारत दाऊद को कानून के कटघरे में लाकर तीन दशक से भी ज्यादा समय से सजा दिलाने की कोशिश कर रहा है? ऐसे तमाम सवाल हैं जिनके जवाब आज उठ रहे हैं। अभी चर्चा में दाऊद क्यों है? कुछ खबरों की माने तो दाऊद को शुक्रवार को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया। कड़ी सुरक्षा के बीच भर्ती दाऊद पूरे फ्लोर पर अकेला मरीज था। उसके पास अस्पताल के गिने चुने लोगों के अलावा परिवार के करीबी लोग ही जा सकते थे। इलाज के दौरान ही उसे जहर दिए जाने की खबर भी सामने आई। जहर दिए जाने की रिपोर्ट्स आने के बाद मुंबई पुलिस दाऊद के परिजनों अली शाह पारकर और साजिद वागले से ज्यादा जानकारी जुटाने की कोशिश करती नजर आई। अली दाऊद की बहन हसीना पारकर का बेटा है। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने श्रद्धा कपूर की वो फिल्म देखी होगी जो हसीना पारकर के जीवन पर आधारित है। इसी साल जनवरी में उसने एन आई ए को बताया था कि दूसरी शादी के बाद दाऊद पाकिस्तानी शहर कराची में रह रहा है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के मुताबिक कराची एयरपोर्ट का नियंत्रण दाऊद और उसके करीबी लोगों के पास है। आखिरकार भारत में किन गुनाहों में दाऊद वांटेड है? उन्नीस सौ तिरानवे में दाऊद ने सबसे बड़ा गुनाह किया था और शायद भगवान या ये कहें कि अल्लाह भी इस गुनाह के लिए उसे कभी माफ नहीं करेगा। अनगिनत अपराध और आतंकी वारदातों को अंजाम दे चुके दाऊद इब्राहिम उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में हुए सीरियल ब्लास्ट धमाकों का मास्टरमाइंड है। दो हज़ार आठ में मुंबई में आतंकी हमले में भी दाऊद के शामिल होने का शक जताया जाता है। दो हज़ार दस में दाऊद ने महाराष्ट्र के एक और शहर पुणे को निशाना बनाया। पुणे जर्मन बेकरी धमाके में भी दाऊद आरोपी है। तीन साल के बाद दाऊद ने क्रिकेट को भी निशाना बनाया। दो हज़ार तेरह में I P L spot fixing scandal में भी दाऊद पर आरोप लगे थे। इसके अलावा इंटरनेशनल ड्रग ट्रैफिकिंग, नकली नोट और हथियारों की तस्करी में भी दाऊद पर कई गंभीर आरोप लगते चले गए। तीस साल पहले सीरियल बम ब्लास्ट से देश की आर्थिक राजधानी को दहला देने वाला दाऊद इस मामले का मुख्य आरोपी है। बारह जगहों पर हुए धमाकों में करीब करीब तीन सौ लोगों की जान चली गई थी, जबकि सात सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। आरोप है कि उसने धमाकों की योजना बनाई थी, पूरा प्लान तैयार किया था और पाकिस्तानी आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के सहयोगियों की मदद से धमाकों को अंजाम दिया।
विस्फोटक और हथियार सप्लाई भी किए थे। घुसपैठियों को ट्रेनिंग दिलाने में भी दाऊद का ही हाथ रहा। दाऊद ने Bombay stock exchange, Air India building और शिवसेना मुख्यालय को भी निशाना बनाया था। उन्नीस सौ तिरानवे में भारत में बड़े पैमाने पर आर डी एक्स और हथियारों की तस्करी दाऊद ने कराई। इनकी मदद से ही मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हुए थे। अन्य आतंकवादी हमलों में भी इन हथियारों का इस्तेमाल किया गया था। मुंबई सीरियल धमाकों के बाद दाऊद इब्राहिम दुबई भाग गया। कुछ दिनों बाद उसके पाकिस्तान में पनाह लेने की खबरें भी आई। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो पाकिस्तान में दाऊद को देश की खुफिया एजेंसी I S I का संरक्षण हासिल है। भारत पाकिस्तान से दाऊद को प्रत्यर्पण कराने के प्रयास करता रहा, लेकिन आतंकियों की सुरक्षित पनाहगाह माने जाने वाले पाकिस्तान ने देश में दाऊद की मौजूदगी कभी स्वीकार ही नहीं की। एक रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार एक में पाकिस्तानी पत्रकार गुलाम हसनैन ने दाऊद इब्राहिम पर रिपोर्ट लिखी थी। इसमें दाऊद को गॉडफादर जैसा बताया गया। इसमें दाऊद की पाकिस्तान में रहने वाली पत्नी, चार बेटियों और बेटे के जीवन के बारे में भी जिक्र है। इसके मुताबिक शाही जिंदगी जीने वाले दाऊद का आलीशान घर लगभग छह हज़ार स्क्वायर यार्ड में फैला हुआ है। इसमें एक pool, tennis court, snooker room और निजी हाईटेक जिम भी है। डिजाइनर कपड़ों के शौकीन दाऊद को मर्सिडीज चलाने का शौक है। पांच लाख रुपए की पटेक फिलिप कलाई घड़ी पहनने वाला दाऊद अभिनेत्रियों और वेश्याओं पर दिल खोलकर पैसे लुटाता रहा है। भारत का मोस्ट वांटेड अपराधी दाऊद और उसका भाई अनीस इब्राहिम उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई सीरियल बम धमाकों के कारण चर्चा में आए। दाऊद और उसके अपराधों से जुड़ी खबरों के मुताबिक माना जाता है कि मुंबई बम विस्फोट उन्नीस सौ बयानवे में हुए दंगों का बदला लेने की सनक में किए गए थे। इकतीस साल से पहले हुए इन दंगों में सैकड़ों लोगों की जान चली गई थी। दाऊद ने अलकायदा, लश्कर तैयबा जैसे आतंकी संगठनों से करीबी संबंध बनाए। दाऊद इब्राहिम पर मुंबई की विशेष अदालत में मुकदमा चलाने और उसे सजा दिलाने के प्रयास लंबे समय से हो रहे हैं। मुंबई पुलिस के रिकॉर्ड में फरार आरोपी के रूप में सूचीबद्ध दाऊद के बारे में भारतीय अधिकारियों के मुताबिक दो हज़ार तेईस में करीब करीब सत्तर साल की आयु में दाऊद पंद्रह साल से ज्यादा समय से पाकिस्तान में रह रहा है। इसके पहले दुबई समेत कई अन्य देशों में भी दाऊद का ठिकाना रह चुका है। तो इन बहुचर्चित मामलों के अलावा भी दाऊद इब्राहिम हत्या, जबरन वसूली, अपहरण और तस्करी के कई अन्य मामलों में भी वांछित चल रहा है। दो हज़ार तेरह में पत्रकार ज्योतिर्मय डे की हत्या कथित तौर पर दाऊद इब्राहिम के गुर्गों ने की थी, ऐसा कहा जाता है। इस पत्रकार के साहसिक काम की बदौलत दाऊद का काला चिट्ठा सबके सामने आया था। उन्नीस सौ संतानवे में संगीत की दुनिया के दिग्गज गुलशन कुमार की हत्या भी कथित तौर पर दाऊद इब्राहिम के गुंडों ने ही की थी। जबरन वसूली के पैसे देने से इनकार करने पर दाऊद के गुर्गों ने टी सीरीज के मालिक की नृशंस हत्या कर दी थी। दो हज़ार में जूता व्यवसायी परीक्षित ठक्कर की किडनैपिंग और हत्या में दाऊद के गिरोह का ही हाथ माना जाता रहा है। तो दाऊद की कहानी कहां से शुरू होती है, कैसे डोंगरी से दुबई तक वो पहुंच गया? दाऊद के पिता एक कांस्टेबल थे। आप सोचिए, जिसके पिता एक कांस्टेबल हो, उसका बेटा अपराध की दुनिया में अव्वल दर्जे का अपराधी बन जाए और कई मुल्कों की पुलिस उसे ढूंढती रहे। दाऊद इब्राहिम के पिता एक पुलिस कांस्टेबल थे, जबकि दाऊद अपराध और उगाही का इंटरनेशनल नेटवर्क यानी कि डी कंपनी चलाता है। दाऊद का भाई अनीस इब्राहिम उसकी डी कंपनी को चलाने में मदद करता है। दाऊद का एक भाई इकबाल कासकार मुंबई में अपनी बीवी और तीन बच्चों के साथ रहता है। उस पर दो हज़ार ग्यारह में जानलेवा हमला हुआ था। एस हुसैन जैदी की किताब डोंगरी टू दुबई के मुताबिक मुंबई के पास स्थित डोंगरी इलाके को गैर कानूनी काम और अराजकता के लिए जाना जाता है। हाजी मस्तान, करीम लाला और वासु दादा सरीख माफिया भी यहां से निकले और इन्हीं को मारकर, इन्हीं से गैंगवार करके आज दाऊद इब्राहिम इतना बड़ा नाम है। उसी डोंगरी से दाऊद निकला। दाऊद इब्राहिम कासकार का जन्म उन्नीस सौ पचपन में मुंबई में हुआ था। उसकी परवरिश मध्य मुंबई की एक झुग्गी बस्ती डोंगरी में हुई। दाऊद कम उम्र से ही चोरी, डकैती और धोखाधड़ी में शामिल हो गया। उन्नीस सौ तिरानवे बम ब्लास्ट में उसे मुख्य आरोपी बनाया गया। तब वो पाकिस्तान के कराची में बैठकर मुंबई के अंडरवर्ल्ड पर राज करता रहा। ब्लास्ट के बाद दाऊद सीधे केंद्रीय एजेंसियों के रडार पर आ गया था। साल उन्नीस सौ इक्यासी में दाऊद इब्राहिम और उसके भाई शब्बीर को एक गैस स्टेशन में घेर लिया गया। इस दौरान शब्बीर मारा गया था, दाऊद भाग गया था। तीन साल के अंतराल के बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में दाऊद ने अपने भाई शब्बीर की हत्या में शामिल तीनों हमलावरों को मार डाला था और यहीं से बड़े गैंगवार के साथ एक बड़ा नाम अपराध की दुनिया में बन गया। डी कंपनी का मालिक, डी कंपनी का सरगना, डी कंपनी का संचालक दाऊद इब्राहिम। लेकिन इतने काले कारनामों के बाद, इतने काले चिट्ठों के बाद भी दाऊद आखिरकार चार बार मारा जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक वो मरा नहीं है, क्योंकि अभी भी इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि उसकी जान चली गई है। हर बार खबर आती है, लेकिन बाद में खबर हवा की तरह कहीं और बहती हुई नजर आती है। तो सवाल ये है कि दाऊद इब्राहिम भी अपनी कमाई को लेकर लगातार सोचता होगा कि आखिर उसने क्या कमाया है। पूरी जिंदगी वो अपराध जगत में लगातार अपना नाम बनाता रहा, संपत्ति अर्जित करता रहा, कई शादियां की, कई अभिनेत्रियों से उसका नाम जुड़ा, लेकिन आखिर में उसने क्या कमाया कि आज देश दुनिया के हजारों लाखों करोड़ों लोग उसके मरने का इंतजार कर रहे हैं। और शायद दाऊद उम्र के इस पड़ाव में ये सोच रहा होगा कि आखिर मैंने पूरे जीवन में कितनी जिंदगियां उजाड़ दी, कितनों के घर उजाड़ दिए, फिर भी सुकून से शायद वो एक भी दिन ना रहा हो। भारत एट नाइन के आज के एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे किसी और मुद्दे पर बात करने के लिए। धन्यवाद।